नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आप Punjab चंडीगढ़ के रहने वाले हैं और तत्काल कोर्ट मैरिज या मैरिज रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो क्या पूरा प्रोसेस है, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उसके पहले मैं आपको एक ट्यूटोरियल दिखा रहा हूं जिससे कि आपको स्पष्ट तरीके से मालूम चल जाएगा कि मैरिज रजिस्ट्रेशन का एक्चुअल प्रोसेस होता क्या है। तो सबसे पहले बिना समय गंवाए आइए ट्यूटोरियल देखते हैं।
तो दोस्तों, यदि आप Punjab से मैरिज करना चाहते हैं, मैरिज का रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, तो आपको ये बात तो मालूम ही होगा कि मैरिज का रजिस्ट्रेशन हम तब कराते हैं जब आपने मैरिज गुरुद्वारे में, आर्य समाज में, कहीं पर भी मैरिज कर लिया हो। तो मैरिज करने के बाद जो प्रोसेस होता है वो मैरिज रजिस्ट्रेशन का होता है। बहुत आसान है Punjab में मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना। सबसे पहले अगर आपको मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना है तो आप गूगल में टाइप कर लीजिए marriage रजिस्ट्रेशन in Punjab, जैसे कि मैंने टाइप किया हुआ है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो पहला जो लिंक ओपन होगा online application of marriage registration, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ऑप्शन आ रहा है online application of marriage registration, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको दो लैंग्वेज में साइट अवेलेबल है, इंग्लिश में अभी आप देख रहे हैं, ये पंजाबी में भी अवेलेबल है। मैं इंग्लिश में आपसे बात करता हूँ। इंग्लिश में अगर आप देखेंगे तो ये देखिए सेवा केंद्र, download certificate, verify certificate, track status, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे हैं। और ये भी दिख रहा है कि किस सिटी के अंदर, Punjab के किस सिटी में कितनी पेंडेंसी है और कितने रजिस्ट्रेशन हो रखे हैं। तो ये सारे डिटेल आपको मिलेंगे यहाँ पे। इसको करने का जो तरीका होता है दोस्तों वो ये होता है कि यहाँ पे आपको यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करना पड़ता है। ये यूज़र आईडी पासवर्ड जो है नॉर्मली सब लोग नहीं क्रिएट कर सकते हैं। जो लोग इस काम को करते हैं उनको बहुत इजीली प्रोसेस पता होता है, वो क्लिक कर उस वो यूज़र आईडी क्रिएट कर सकते हैं। और उसके बाद से कई सारे डॉक्यूमेंट्स, एफिडेविट्स लगते हैं, उन सबको रेडी करके और फिर हम इसी पोर्टल के थ्रू मैरिज रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं, जिसमें जो संबंधित अधिकारी होते हैं वो सर्टिफिकेट पे साइन करते हैं और फिर आपका मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस है। अगर इससे रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं और प्रोसेस को स्मूथली और सही तरीके से करने के लिए संपर्क कर सकते हैं। हम लोग आपको पूरी मदद कर सकते हैं।
दोस्तों, ये जो आपने ट्यूटोरियल देखा है इसमें मैरिज रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बताया गया। बहुत सही वेबसाइट है, बहुत आराम से हो जाता है। लेकिन होता ये क्या कि इतना डॉक्यूमेंटेशन मांगते हैं और प्रोसेस को कभी भी रिजेक्ट कर देना, कभी भी मना कर देना, ये बहुत होता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप love marriage कर रहे हैं तो आप एक्सपर्ट के माध्यम से करें ताकि वो सब कुछ टाइम के हिसाब से करवा दें।
और यदि आपने पहले ही शादी कर ली है और केवल आपको रजिस्टर्ड कराना है तो ये बेस्ट तरीका है कि आप खुद भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी डॉक्यूमेंटेशन किसी एक्सपर्ट के ही माध्यम से करवाएं तो बेहतर होगा। लेकिन आगे आपको यह भी जानना होगा कि इस प्रोसेस में यदि आप कपल हैं, अगर आपको court marriage करना हो या मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना हो तो डॉक्यूमेंट क्या लेंगे, प्रोटेक्शन कैसे मिलेगा, इसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बता रहा हूं। डॉक्यूमेंट के बारे में जानने से पहले जानना जरूरी है लड़कियों की और लड़के की शादी की लीगल एज क्या है। मुझे आपको एक सर्वे दिखाना है। ये सर्वे मैंने खुद कराया था, 2000 कपल्स के ऊपर कराया था, जिसमें 10% लोगों ने अभी भी ये बोला है कि लड़कियों की शादी की एज 21 वर्ष है। आप सोच के देखिए, लड़कियों की शादी की जो एज है वो 18 वर्ष, कंप्लीट 18 वर्ष होनी चाहिए। तो कितना कंफ्यूजन है, कोई रनिंग 18 वर्ष कह रहा है, कोई 21 वर्ष कह रहा है। तो आप इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल ऑथेंटिकली जान लीजिए कि लड़कियों की शादी की एज 18 वर्ष है और लड़कों की शादी की एज जो है 21 वर्ष है। इसको प्रूफ करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। डॉक्यूमेंट टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट, जिस पे भी डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ हो। अगर पढ़े लिखे नहीं हो तो बर्थ सर्टिफिकेट हो तो भी चल जाएगा। इसके अलावा आप दोनों का आधार कार्ड चाहिए और दोनों की आईडी प्रूफ चाहिए। डॉक्यूमेंट्स की कमी हो तो आप हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिए, हम गाइड कर देंगे। एक और इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी आप शादी के लिए जाते हो तो विटनेस की भी रिक्वायरमेंट होती है। दो, कहीं कहीं दो विटनेस लगते हैं और कहीं तीन विटनेस लगते हैं। तो ये मैक्सिमम विटनेस लगते हैं, फैमिली से हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी भी साइड से हो सकते हैं, लड़के या लड़की किसी भी साइड से हो सकते हैं, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके डॉक्यूमेंट की बात करें तो दोनों का आधार कार्ड जरूरी होता है और एक आईडी प्रूफ जरूरी होता है, और वो भी बालिग होने चाहिए तभी वो विटनेस बन सकते हैं। आपने शादी करने का प्रोसेस जान लिया, आपने ये जान लिया कि डॉक्यूमेंट की क्या रिक्वायरमेंट है। अब ये जानना जरूरी है कि एक कपल जिसके मन में सबसे ज्यादा इनसिक्योरिटी होती है कि court marriage के करने के बाद से जो सिचुएशन डेवलप होंगे उससे कैसे निपटा जाए। यदि लड़के के घर पे लड़की के घर वाले चले आए, मार पिटाई करने लगे, गाली गलौज करने आ, आ जाएं, बहन को लेकर के बोले कि तुम्हारे बहन को भी मैं लेके जाऊंगा, कई ऐसी ऐसी बदतमीज बातें बोली जाती हैं। तो इन सिचुएशन से निपटने का तरीका ये है कि जब कभी भी आप court marriage करते हो तो ये दिमाग में रखो, ध्यान में रखो कि court marriage करने से आपको कोई रोक नहीं सकता, चूंकि आप बालिग हैं। आपके फादर या मदर भी चाहते रोकने के लिए और आप अपनी जिद पे अड़े होते कि मुझे करना है तो रोक नहीं सकते थे, क्योंकि कानूनी रूप से आपको यह अधिकार मिला हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि कानून आपके साथ में अगर प्रॉपर तरीके से शादी हुई है। हाँ, कुछ स्टेप्स लेना जरूरी है जो प्रोटेक्शन के लिए जरूरी होता है, जैसे इंटीमेशन लेटर, न्यूज़पेपर पब्लिकेशन, इसके बारे में हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिए, वो आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। और साथ ही साथ अगर बहुत जरूरत हो तो हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन। ये सारे स्टेप्स ऐसे हैं जो अगर आपने लिए तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कोई भी व्यक्ति कानूनी रूप से आपको टच भी नहीं कर सकता है और आपको किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होगी, ना ही कोई व्यक्ति आपके घर पे आके धमका सकता है। फिर भी अगर कोई धमका रहा है तो एविडेंस कलेक्शन बहुत जरूरी है। अगर फोन पे धमका रहा है तो रिकॉर्डिंग करिए, अगर सामने से आके धमका रहा है तो वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए, क्योंकि वही आप दिखाएंगे एसपी ऑफिस में, थाने में कि यह व्यक्ति कैसे धमका रहा था, और एसपी ऑफिस और थाना वाले, थाने वाले नहीं सुनेंगे तो हम कोर्ट में दिखाएंगे। क्योंकि हमारा डॉक्यूमेंट सही है, क्योंकि Marriage Certificate सही है, तो कोई भी हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.